अगर आपके घर में किसी को भी बैंगन की सब्ज़ी पसंद नहीं है तो मैं आज आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाली हूँ जिसके बाद में सभी को बैंगन की सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी और कटोरे भर भर के खा जाएंगे। तो पूरा वीडियो देखिएगा, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बनती है। इसे बनाने के लिए हम एक बर्तन में पानी ले लेंगे और पाँच से छः बैंगन लेके उन्हें कट करके तैयार कर लेंगे। बैंगन हमें लंबी लंबी स्लाइस में कट करके तैयार करने हैं और सारे एक ही तरीके से कटने चाहिए। इसके बाद में हम ले लेंगे दो से तीन आलू। आलू को भी अच्छे से छील धो करके और छील लेंगे। इसके बाद में जिस तरह से हमने बैंगन को कट किया है उसी तरह से आलू को भी लंबी लंबी स्लाइस में कट करके तैयार कर लेंगे। जब आलू और बैंगन कट होकर तैयार हो जाएं तो उसके बाद में इन्हें पानी से अच्छे से धो करके और फिर बर्तन में पानी डाल करके थोड़ी देर डुबो के रख देंगे, जिससे कि बैंगन और आलू काले नहीं पड़ेंगे और सब्जी भी अच्छी बनेगी। सभी बैंगन को कट करके और पानी में डुबो करके छोड़ देंगे। इसके बाद में हम ले लेंगे 10 से 15 लहसुन की कलियां, इनको खलबट्टे में कूट करके तैयार कर लेंगे। लहसुन हमें कूट करके ही डालना है, अगर कूट के डालेंगे तो इससे सब्जी का स्वाद और भी अच्छा आएगा। इसके बाद में एक पैन लेंगे और पैन को गैस के ऊपर रख देंगे, उसे गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। फिर इसमें दो चम्मच तेल डाल देंगे। उसके बाद में एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जैसे ही तेल गर्म होगा और जीरा चटकने लगेगा उसमें डाल देंगे दो तेज पत्ते। फिर एक कटोरी लेंगे और उसमें कुटी हुई लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च और नमक, इन सभी चीज़ों को एक कटोरी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि मसाले अच्छे से भीग जाएं। इसके बाद में इन सभी को जो हमने पैन गरम किया है उसमें डाल देंगे और इसे लीड लगा देंगे। इसके बाद में इसे एक से दो मिनट के लिए इन्हें पकने देंगे कि मसाले अच्छे से पक जाएं। जब मसाले पक रहे होंगे उसी टाइम हम दो से तीन टमाटर ले लेंगे और टमाटर को भी धो करके अच्छे से साफ़ कर लेंगे। फिर टमाटर भी हम लंबी लंबी स्लाइस में ही कट करके तैयार कर लेंगे। जब सभी टमाटर कट के तैयार हो जाएंगे और मसाला भी हमारा बनके तैयार हो गया, इसके बाद में हम टमाटर को भी मसाले में डाल देंगे और टमाटर को थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। जब टमाटर और मसाला अच्छी तरह से पक जाएंगे और टमाटर गल के तैयार हो जाएंगे, उसके बाद में जो हमने आलू और बैंगन तैयार किए थे उनको भी पानी में से निकाल करके और कुकर में डाल, फ्राई पैन में डाल देंगे। इसे डालने के बाद में हम इन्हें अच्छे से एक से दो बार मिक्स कर देंगे जिससे कि मसाले सारे इनके ऊपर आ जाएं। जब मसाले सारे ऊपर आ जाएं उसके बाद में इन्हें लीड लगा करके छोड़ देंगे।
जब भी आप बैंगन की सब्ज़ी बनाएं तो उसमें धनिया पाउडर और सब्जियों से थोड़ा ज़्यादा डालें। अगर आप धनिया पाउडर ज़्यादा डालेंगी तो सब्ज़ी का स्वाद बहुत अच्छा बनेगा और सब्ज़ी भी स्वादिष्ट बनेगी। इसके बाद में आपसे हर बार बैंगन की सब्ज़ी बनवा करके खाते रहेंगे। और अगर आप बैंगन की सब्ज़ी बना रहे हैं और पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ रहे हैं उसे, तो उस वक्त उसमें पानी में एक पिंच हल्दी पाउडर डाल दें, जिससे कि बैंगन काले नहीं होंगे। पानी डालने के बाद में हम सब्जी को लीड लगाकर पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद में चेक करेंगे कि सब्जी अच्छे से पक चुकी है, तो उसके अंदर डाल देंगे हम थोड़ा गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद में इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास में सब्जियों वाला पाउडर भी है तो वो भी डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो गरम मसाले से भी चल जाएगा। तो मेरी बताई हुई वीडियो और बैंगन की सब्ज़ी बनाने का तरीका आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो उसे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।